आज हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर तेरह, बारहवीं NCERT history थीम नंबर तीन। ये चैप्टर Mahatma Gandhi के बारे में बात कर रहा है, उनका जो Nationalist Movement है, पूरा जो उनका करियर रहा है इंडिया में, उसकी चर्चा करेगा। शुरू होता है 1915 में और आपको मालूम है खत्म होता है खत्म होता है 1948 में। शुरुआत में ओवरव्यू में देखें क्या क्या हमें समझने मिलेगा। पहले हम Mahatma Gandhi के बारे में जानेंगे, किस तरीके से वो एक लीडर के तौर पर अनाउंस किए जाते हैं, उनका आगाज कैसे होता है, इसकी बात करेंगे। Non cooperation movement की चर्चा होगी और पॉपुलर मूवमेंट्स को किस तरीके से गढ़ा जाता है, किस तरीके से तैयार किया जाता है, इसकी बात करी जाएगी। किस प्रकार से वो काम करते हैं कि वो आम जनता के नेता बन जाते हैं, पीपल्स लीडर बन जाते हैं। आगे हम बात करेंगे सॉल्ट Satyagraha की और उसको एक केस स्टडी के तौर पर लिया जाएगा। हम देखेंगे किस तरीके से अमेरिकन न्यूज़पेपर्स पहले तो gandhi का मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं ये पतला सा आदमी है, धोती पहन के घूमता रहता है, ये क्या कर लेगा, ये इतनी दूर कैसे चल पाएगा पैदल। लेकिन जब वो gandhi का डिटर्मिनेशन देखते हैं तब उनको समझ में आता है कि ये पैदल चलना तो बहुत छोटी बात है, भारत को आज़ादी भी यही दिला सकते हैं। फिर हम दांडी मार्च की चर्चा करेंगे। आखिर सॉल्ट Satyagraha और सही मायने में सिर्फ सॉल्ट ही क्यों उठाया गया एज अ एजेंडा। आपने शक्कर Satyagraha नहीं देखा, हल्दी Satyagraha नहीं देखा, तो आखिर सॉल्ट इतना इंपॉर्टेंट क्यों था। फिर हम बात करेंगे कुछ डायलॉग्स की, कुछ चर्चाओं की बात होगी। क्विट इंडिया मूवमेंट का क्या इंपैक्ट था इसकी बात करेंगे। और आखिरी दिन, जो आखिरी उनके जीवन के जो दिन थे, किस तरीके से जाबाजी दिखा के वो देश में जब दंगे फसाद हो रहे थे उनको रोकने में लगे थे, जब पूरा भारत आज़ादी की खुशी में डूबा हुआ था, झूम रहा था, नाच रहा था, तब gandhi 24 घंटे का उपवास रखते हैं और दंगे फसाद रोकने में लगे थे। और फिर हम प्रयास करेंगे अलग-अलग सोर्सेस से gandhi को समझने का। शुरू करें चर्चा। सबसे पहले तो आप देखिए कि हर बड़े नेशन की अगर मैं बात करूं, चाहे मैं इटली की बात करूं या फिर मैं बात करूं अमेरिका की या फिर वियतनाम की बात कर लीजिए, इस तरीके से बड़े-बड़े नेता, बड़े-बड़े दिग्गज आपको देखने मिलेंगे जिन्होंने एक पूरे नेशन को फॉर्म कर दिया, कार्व आउट कर दिया। गैरीबाल्डी की बात करी जाती है इटली में, गैरीबाल्डी, काउंट कैवूर, मजीनी, एक हथियार है, एक तलवार है, एक दिमाग है, एक दिल है, इस तरीके से इटली में बात करी जाती है। जॉर्ज वॉशिंगटन की बात करी जाती है जिन्होंने अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस में लीडरशिप का रोल प्ले किया। हो ची मिन्ह की बात करी जाती है जिन्होंने वियतनाम को आज़ाद करने के लिए कॉलोनियल रूल के खिलाफ स्ट्रगल किया। और उसी तरीके से Mahatma Gandhi हैं जिन्होंने भारत को आज़ाद किया और हम उनको फादर ऑफ नेशन के तौर पे जानते हैं। एक तरफ तो gandhi जी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी थे, दूसरी तरफ उनका सम्मान भी बहुत था। जितने भी उनके पार्टिसिपेंट थे, जितने भी उनके साथ में काम करते थे, सहभागी थे, उन सब में बहुत ज़्यादा सम्मान था। फ्रीडम स्ट्रगल के टाइम पे अगर आप देखें तो सब उनकी बात मानते भी थे और उनका सम्मान भी करते थे।
जिस तरीके से मैं जॉर्ज वॉशिंगटन हो ची मिन की बात कर रहा हूँ, उसी तरीके से जो Mahatma Gandhi का पॉलिटिकल करियर है वो सोसाइटी के इर्द गिर्द बनता है और सोसाइटी के इर्द गिर्द ही वो पूरा शेप लेता है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे कि जाला बुनने के लिए आसपास की दीवारों का शेप बहुत मायने रखता है, उसी तरीके से एक पॉलिटिकल लीडर का जो करियर होता है वो सोसाइटी शेप करती है। इस चैप्टर में हम गांधी जी की एक्टिविटीज़ को एनालाइज करेंगे और जैसा मैंने बताया कि जो जो पीरियड है एनालिसिस का, ये 1915 से लेके 1948 के बीच में रहेगा। यहाँ पर अलग-अलग सेक्शंस के साथ किस तरीके से इंटरेक्ट किया इंडियन सोसाइटी में, इसकी बात करी जाएगी। पॉपुलर स्ट्रगल्स जो है इनकी भी चर्चा करी जाएगी और अलग-अलग जो सोर्सेज हैं हिस्टोरियंस जिससे रिकंस्ट्रक्ट करते हैं गांधी के करियर को, इसकी भी बात करी जाएगी। अलग-अलग जो सोर्सेज हैं वो नेशनल मूवमेंट भी हो सकती है, पत्र भी हो सकते हैं, चर्चाएं हो सकती हैं, वो तमाम चीज़ों की हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर देखिए सीधे हाथ पे लोग इकट्ठे होते हैं, जन सैलाब आता है साबरमती रिवर के बैंक पे। Mahatma Gandhi यहाँ पर सॉल्ट मार्च कर रहे हैं 1930 और यहाँ पर जब वो अपनी स्पीच देंगे तो उनकी स्पीच सुनने के लिए आए हैं, यहाँ पर लोग इकट्ठे हुए हैं। मोहनदास करमचंद गांधी ये 1915 जनवरी में लौटते हैं भारत। साउथ अफ्रीका में इन्होंने लगभग 20 साल काटे थे और गए तो थे एज ए लॉयर, कुछ लॉ के काम के हिसाब से, लेकिन वहाँ पे जाके ये भारतीय कम्युनिटी के लिए, इंडियन कम्युनिटी के लिए काफ़ी काम करते हैं। अगर आपको बेहतर जानकारी चाहिए तो 1982 में एक पिक्चर बनी थी गांधी नाम से, जिसमें बेन किंग्सले ने एक्टिंग करी है। आप वो पिक्चर देख सकते हैं। आपको 3 घंटे की पिक्चर है, लेकिन 3 घंटे में आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा गांधी एज ए लीडर के बारे में, Gandhi as a human being के बारे में और महात्मा तक का जो ट्रांसफॉर्मेशन है उसके बारे में भी उसी पिक्चर में आपको पता चल जाएगा। एक हिस्टोरियन है चंद्रन देवनेसन, ये कहते हैं कि साउथ अफ्रीका ही ऐसी जगह थी जहां पर महात्मा बन गए। द मेकिंग ऑफ महात्मा की बात करी जाए तो वो जगह साउथ अफ्रीका थी। साउथ अफ्रीका में सही मायने में नेट प्रैक्टिस करके आए थे गांधी। अपने पूरे तरीके, जो उनकी टेक्निक थी Non violence की, Satyagraha का जो तरीका था, उसको बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करके चमका के यहाँ पर आए थे फुल फॉर्म में। साथ में बात करते थे रिलीजियस हार्मनी की, चाहे अपर कास्ट हो, लोअर कास्ट हो, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, पारसी हो, इन सबको साथ में यूनिसन में रखने की बात करते थे, एसिमिलेशन की बात करते थे। साथ में विमेन राइट्स के बारे में भी, विमेंस को भी साथ में लेने की बात करते थे। हम देखेंगे इंटेलिजेंसिया किस तरीके से मूवमेंट को लीड कर रही है, लेकिन किस तरीके से Mahatma Gandhi के आने की वजह से नेशनल स्ट्रगल का जो फ्रेमवर्क है वही चेंज हो जाता है। Mahatma Gandhi 1915 में जब आते हैं तो 1915 बहुत अलग था 1893, 1893 में जब वो गए थे तब से 1915 का जो भारत है उसमें बहुत तब्दीली आ गई थी, बहुत बदलाव आ गए थे। हाँ, ये सही है कि ब्रिटिश कॉलोनी था तब भी, लेकिन उसके बाद भी पॉलिटिकल सेंस में बहुत ज़्यादा बदलाव आ गया था। 1893 के कंपैरिजन में 1915 का भारत पॉलिटिकली ज़्यादा एक्टिव था।
इंडियन नेशनल कांग्रेस बन चुकी है। मुख्य शहरों में और कस्बों में इनकी ब्रांचेस भी खुल चुकी हैं। स्वदेशी मूवमेंट हो गया 1905 से 1907 के बीच में, जिसकी वजह से जो मिडिल क्लास है वो भी जुड़ चुका है इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ और ये जो एक स्ट्रगल चल रहा था उसके साथ। साथ में आप देखें तो गजब के बड़े-बड़े दिग्गज नेता भी इस मूवमेंट के साथ जुड़े थे। बाल गंगाधर तिलक महाराष्ट्र से, बिपिन चंद्र पाल बंगाल से और लाला लाजपत राय पंजाब से। इन तीनों को साथ में लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता था। ये तो हमने बचपन में भी जो हमारी छोटी क्लासेस में हमने पढ़ा है उसमें हमने चर्चा की है। आप देखिए बदलाव आने वाले हैं। पहले एक तरफ मॉडरेट्स हुआ करते थे जिनका काम था प्रेयर और पिटीशन वाला, माई बाप माई बाप कह के ये काम लिया करते थे, और दूसरी तरफ एक्सट्रीमिस्ट हुआ करते थे जो कहते थे कि हमें रेवोल्यूशनरी तरीके से आज़ादी हासिल करनी होगी, मिलिटेंट तरीकों के लिए भी ये उससे परहेज नहीं करते थे, हथियार उठाने से या फिर मिलिटेंट एक्टिविटीज से भी ये परहेज नहीं करते थे। उसी बीच में गांधी अपने पॉलिटिकल मेंटोर को एक्नॉलेज करते हैं, अपना पॉलिटिकल गुरु बनाते हैं गोपाल कृष्ण गोखले को, जो एक मॉडरेट थे। साथ में मोहम्मद अली जिन्ना की भी चर्चा करी जाती है कि ये भी गुजरात से आने, गुजरात से आए थे और ये लंदन में पढ़े थे, ये भी बैरिस्टर थे, वकील थे। गोखले एडवाइस करते हैं गांधी को कि भाई अभी आए हो 1915 में, ज़रा घूम लो इंडिया, है ना, भारत दर्शन इनका। गोखले कहते हैं कि तुम भारत दर्शन करके आओ। तो गांधी जी ट्रेन में बैठ जाते हैं और बढ़िया भारत दर्शन करते हैं। 1916 में पहली बार ये अपना पब्लिक अपीयरेंस करने वाले हैं, फरवरी 1916 में, जब बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का फाउंडिंग, जब फीता काटा जा रहा था, जब इनॉग्रेशन हो रहा था। अब देखिए यूनिवर्सिटी कोई छोटा मोटा मकान तो है नहीं 10 बाय 10 का, यूनिवर्सिटी एकड़ों में बनती है। आप कभी बी एच यू वगैरह जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि यूनिवर्सिटी बड़े बड़े एरिया में बनेगी, हॉस्टल भी होगा, मेस भी होगी, पढ़ाने की जगह होगी, प्रोफेसर के रहने की जगह होगी, बाग बगीचे होंगे, लैब्स होंगी, बहुत चीज़ें लगती हैं। अब ये चीज़ एक आदमी के बस का तो है नहीं, तो राजे रजवाड़े, प्रिंसेस और बड़े-बड़े जो धनाढ्य फिलैंथ्रोपिस्ट हैं वो डोनेट करते हैं और उन्होंने डोनेट किया, डोनेट किया था बी एच यू बनाने के लिए। यहाँ पर बहुत बड़े-बड़े नेता आए थे कांग्रेस के, जिनके सामने गांधी की कोई पूछ नहीं थी, कोई पहुंच नहीं थी। क्यों? क्योंकि शुरुआती दौर में आप देखें तो गांधी साउथ अफ्रीका में जो इमेज बना के आए थे उसी का रिफ्लेक्शन का एडवांटेज उनको इंडिया में मिल रहा है। अभी इंडिया में उन्होंने कुछ नहीं किया है, सिर्फ भारत दर्शन किया है। ये देखिए 1908 की पिक्चर है फरवरी की, साउथ अफ्रीका में गांधी जी बैठे हैं बढ़िया सोफे पे और उनकी फोटो खींची गई। अब सबकी बारी आती है बोलने की, सारे दिग्गज नेता एक एक करके बोलते हैं और उसी बीच में बारी आती है बोलने की गांधी की। गांधी एकदम से अपनी बंदूक निकालते हैं और फायर करने लगते हैं अमीरों के ऊपर।
gandhi की बंदूक मतलब उनके शब्द। वो इंडियन एलिट्स के ऊपर जो प्रिंसेस हैं, जो फिलेंथ्रोपिस्ट हैं, उनके ऊपर सीधा सवाल उठाते हैं और वो कहते हैं कि आप जो लेबरिंग पुअर्स हैं इनकी तरफ जो आप कंसर्न नहीं रखते हैं, आप जिस तरीके से उनकी तरफ से मुंह मोड़ ले रहे हैं, ये बहुत गलत है। बड़ा गजब का ये तैयारी की है, बहुत ताना बाना लगाया है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप उन लाखों गरीबों को भूल रहे हैं जिनमें से एक भी आदमी मुझे यहाँ पर नहीं दिख रहा है। अगर आप चाहते हैं कि सेल्फ रूल हो, अगर आप चाहते हैं भारत आज़ाद हो जाए, तो वो तब तक नहीं हो पाएगा जब तक ये जो आप हीरे जवाहरात पहने हैं ना, इन सबको आप छोड़ नहीं देते। आप अपने कंट्रीमैन में, आप अपने देश के लोगों में भरोसा नहीं करते। इस तरीके की बात करी जाती है। तो जो एक स्पिरिट ऑफ, जो आइडिया ऑफ ट्रस्टीशिप है, जो gandhi हमेशा कहते हैं कि अगर अमीर आदमी के पास पैसा है तो वो अमीर आदमी के पास गरीब आदमी का हिस्सा भी है। तो ज़रूरी ये है कि जब कोई सोसाइटी किसी आदमी को कुछ दे तो वो इन रिटर्न सोसाइटी को वापस करे। ये ट्रस्टीशिप वाली बात gandhi करते थे। यहाँ पर ये कहते हैं कोई भी सेल्फ गवर्नेंस की स्पिरिट नहीं हो सकती जब तक, जब तक जो पीसेंट है उसको जो भी मेहनत वो कर रहा है उसका सिला उसको नहीं मिल रहा है। यहाँ पर ये कहते हैं कि अगर आपको सेल्वेशन चाहिए, अगर आपको इस स्थिति से बाहर निकलना है तो उसका एक ही रास्ता है, फार्मर्स को आपको साथ में जोड़ना पड़ेगा। कोई वकील, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई ज़मींदार इस चीज़ से आपको बाहर नहीं निकाल सकता। इस चीज़ से अगर आपको सेल्फ गवर्नमेंट चाहिए, भारत को आज़ाद करना है, तो उसका एक ही रास्ता है, वो है किसानों से होता, पीसेंट से होता, गरीब आदमी से होता, वर्कर से होता हुआ निकलेगा। अब देखें आप तो बड़ा अजीब सी बात है कि बीएचयू ऐसी ओकेशन थी जहां सेलिब्रेशन की बात हो रही है। भाई साहब इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी बनी है, नेशनलिस्ट यूनिवर्सिटी बनी है, और वहां पर आप जाके क्या करते हो, जिन्होंने पैसे दिए आप उन्हीं की टांग खींचने लगे। तो ये बड़ी टेढ़ी बात थी, लेकिन आप आगे देखेंगे gandhi जी ने जो कहा वो करा। He was man of words. आप अगर पढ़ेंगे gandhi जी की किताब तो आपको पता चलेगा, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ में भी आपको पता चलेगा कि Gandhi as a father of nation इसीलिए कहलाते हैं क्योंकि उन्होंने जो बोला वो करा। एक्स्ट्रा बोलना नहीं और जितना बोलना उतना करना। और ये चीज़ अभी आपको आगे के डिस्कशन में प्रूव होगी। तो एक तरफ gandhi कॉन्ग्रेचुलेशन ना करने की जगह लोगों को रिमाइंड करते हैं कि आप क्या मिस कर रहे हो। आप मिस कर रहे हो majority of India, majority population जिसमें पीसेंट और वर्कर आते हैं, वो यहाँ पर अनरिप्रेजेंटेड हैं, आप उनको मिस कर रहे हो। gandhi जी की ये जो स्पीच है 1916 की, ये एक लेवल है, एक तरफ है, जिसको लोग समझते थे कि हाँ इन्होंने कुछ फैक्ट्स हमें बता दिए, it was just called a statement of facts. लेकिन दूसरी तरफ आप इंडियन नेशनलिज्म को भी अगर देखेंगे तो इंडियन नेशनलिज्म में भी एलिट फिनोमेना था। बड़े-बड़े जो लॉयर्स हैं, डॉक्टर्स हैं और लैंडलॉर्ड्स हैं, वही मिलके बात करते थे। तो इंडियन नेशनलिज्म जो था वो एक लिमिटेड सेक्शन ऑफ सोसाइटी तक कन्फाइन था।
दूसरी तरफ आप उनके इंटेंट की बात करें, गांधी आकर ये बात कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, ये पता चलता है जब इंडियन नेशनलिज्म के प्रति गांधी की जो डिजायर्स हैं उनको वो अनाउंस करते हैं। वो कहते हैं कि रिप्रेजेंटेशन पूरी तरीके से आना चाहिए, हर भारतीय की तरफ से रिप्रेजेंटेशन आना ज़रूरी है, खासकर जो मेजॉरिटी है भारत की, जो गरीब है, जो पीसेंट है, उसकी तरफ से तो आना ही आना चाहिए। फिर सीधे हाथ पे देखिए Mahatma Gandhi कराची में 1916 मार्च। इसी साल 1916 में गांधी के पास एक मौका आता है। जब एनुअल कांग्रेस हो रही थी लखनऊ में दिसंबर 1966, 1916 में, तब गांधी के पास कुछ पीसेंट्स आते हैं और ये चंपारण में जो किसानों के हाल थे, चंपारण बिहार में जो किसानों के हाल थे, उसके बारे में बताते हैं गांधी को कि किस तरीके से जो ब्रिटिश इंडिगो प्लांटर्स हैं वो काफ़ी ऑपरेशन कर रहे हैं, बहुत इल ट्रीटमेंट कर रहे हैं किसानों के साथ। गांधी पहुंच जाते हैं। 1917 में चंपारण में जाते हैं और पीसेंट्स को सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, साथ में उनको जो क्रॉप्स उगाने हैं, कल्टीवेशन ऑफ देयर चॉइस का फ्रीडम दिलवा के आते हैं। फिर 1918 में वो अपने होम ग्राउंड में, मतलब कि गुजरात में बिजी हो जाते हैं। एक तरफ अहमदाबाद में जो लेबर डिस्प्यूट था उसको सॉल्व करते हैं टेक्सटाइल मिल वर्कर्स का, और दूसरी तरफ खेड़ा में जो पीसेंट थे उनके लिए रिमिशन कराते हैं, जो टैक्सेस हैं उनको कम करवाने का काम करते हैं, क्योंकि फसल जो थी उस साल अच्छी नहीं हुई थी। तो ये जो इनिशिएटिव्स हैं, अब आप देखेंगे चंपारण हो गया, अहमदाबाद हो गया और खेड़ा हो गया, केक हो गया, ये सारे जो हैं ये छोटे-छोटे इश्यूज थे, छोटे-छोटे मतलब लोकल लेवल के इश्यूज थे। लेकिन अगर आपको एक नेशनलिस्ट लीडर बनना है तो उसके लिए ज़रूरी क्या है कि आप पैन इंडिया इशू को उठाएं। ये सारे जो लोकल इश्यूज थे, लोकल स्ट्रगल्स तो गांधी जी ने क्लियर कर दिए। बात है 1919 की, गांधी की गोद में एक अपॉर्चुनिटी आती है, एक इशू आता है जिससे एक बड़ी मूवमेंट तैयार हो सकती थी। 1914 से 1918 के बीच में जो वर्ल्ड वॉर हुई थी वो खत्म हुई, हो गई थी। इसके साथ में आप देखें सेंसरशिप आ गया था, प्रेस के ऊपर सेंसरशिप लगा दिया था। कोई भी चीज़ अगर छापनी है तो उसके पहले उनको दिखाना पड़ता था अंग्रेजी हुकूमत को। साथ में डिटेंशन कर लिया जाता था बिना ट्रायल के, मतलब आपको आपके घर से उठा लिया जाएगा और इस पर मुकदमा भी नहीं चला सकते। यहाँ पर एक कमेटी बनाई गई थी जिसके चेयरमैन थे सर सिडनी रॉलट। इनकी रिकमेंडेशन के ऊपर इस तरीके के टफ मेजर्स लिए गए। गांधी इसके खिलाफ, ये जो रॉलट एक्ट आया था इसके खिलाफ बहुत बड़ी कैंपेन शुरू करते हैं, पूरे देश में कैंपेन करते हैं। नॉर्थ और वेस्ट के इलाकों की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर पूरा जो रोज़मर्रा का जीवन था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया था, स्टैंड स्टिल पे आ गया था। दुकानें बंद हैं, बच्चे स्कूल नहीं जा रहे हैं, पूरी तरफ से बंद हो गया। इतना ज़्यादा असर था इनका।
पर्टिकुलरली अगर पंजाब में देखें तो प्रोटेस्ट बड़े ज़ोरदार इसीलिए हो रहे थे क्योंकि पंजाब में बहुत सारे लोगों ने ब्रिटिश की तरफ से लड़ाई की थी, ताकि इसके बाद जब लड़ाई खत्म हो उसके बाद इनको रिवॉर्ड्स मिले। लेकिन रिवॉर्ड्स की जगह इनको क्या मिलता है, इनको मिलता है रॉलेट एक्ट। गांधी जी जो हैं उनको पंजाब जब वो जा रहे थे, पंजाब में जब की तरफ जब वो प्रोसीड कर रहे थे तब उनको डिटेन कर लिया जाता है और भी बहुत दिग्गज जो कांग्रेस के लीडर्स थे उनको भी डिटेन कर लिया जाता है। धीरे धीरे आप देखेंगे जो टेंशन है वो बढ़ता जा रहा है प्रोविंसेस में, और ब्लडी क्लाइमैक्स जो आपको देखने मिलेगा, जो क्रेसेंडो देखने मिलता है वो मिलता है अप्रैल 1919 में, जब ब्रिटिश ब्रिगेडियर जो हैं वो खुले ओपन फायर कर देते हैं एक नेशनलिस्ट की मीटिंग पे। लगभग 400 लोग गवर्नमेंट के डेटा के हिसाब से जलियांवाला बाग मैसेकर में मारे जाते हैं। ये जो रॉलेट Satyagraha था इसने अब गांधी जी को हाउस होल्ड नेम बना दिया था, एक नेशनल लीडर के तौर पर एस्टैब्लिश कर दिया था। और इसी के साथ में आप देखें कि गांधी जी जो है वो non cooperation movement चालू करते हैं। यहाँ पर जो कॉलोनियलिज्म था उसको ख़त्म करने के लिए ये सही तरीका माना जाता है। कहते हैं कि जो भी लोग कॉलोनियलिज्म को ख़त्म करना चाहते हैं वो स्कूल जाना बंद कर दो, कॉलेज जाना बंद कर दो, जितने लॉयर्स हैं वो लॉ प्रैक्टिस करना बंद कर दो और सामान्य लोग अपना टैक्स देना बंद करो। इनसे कहा जाता है कि जो भी ब्रिटिशर्स के काम आप कर रहे हो वो सब अपनी मर्जी से सारे छोड़ दो। नॉन कॉपरेशन अगर अच्छे तरीके से करा जाए तो गांधी जी कहते हैं कि साल भर में हम स्वराज हासिल कर लेंगे। इसके साथ में ये, ये भी कहते हैं कि खिलाफत जो मूवमेंट है, जो कि खलीफा को री इंस्टॉल करने की बात करी जाए, रिस्टोर करने की बात करी जाती है, पैन इस्लामिक वर्ल्ड का जो लीडर है जिनको अबॉलिश कर दिया गया था टर्किश रूलर कमाल अतातुर्क के द्वारा, उनको री इंस्टॉल करने के लिए, री स्टोर करने के लिए खिलाफत मूवमेंट जो शुरू करी गई थी मुस्लिम्स के द्वारा, उसके साथ जोड़ देते हैं। तो एक तरफ आप देखेंगे non cooperation movement, साथ में आप देखेंगे कि खिलाफत मूवमेंट, दोनों को साथ में जोड़ दिया जाता है। इससे दो फायदे होते हैं। पहली बात आप देखिए तो हिंदू मुस्लिम यूनिटी हो जाती है, एक कलेक्टिव आर्मी के तौर पे आप देखेंगे कलेक्टिव मोबिलाइजेशन हो जाता है लोगों का अगेंस्ट दी कॉलोनियल रूल। और जो डिफरेंसेस भी थे अगर थोड़े बहुत तो वो भी कहीं ना कहीं कंसिडर करे जा रहे थे और उनको हारमोनियस लेवल पे इस मूवमेंट को आगे बढ़ाया जा रहा था। ये गजब का पॉपुलर एक्शन होता है और अंग्रेज जो हैं उनकी नींव हिल जाती है। 1857 के बाद दूसरे ऐसी मूवमेंट थी जो कि अंग्रेजों ने देखी थी। आप देखेंगे पहाड़ी इलाके जो तो, जो थे आंध्र प्रदेश के, वहाँ पर फॉरेस्ट लॉज को वायलेट करा जा रहा है। मतलब जो फॉरेस्ट है उसके अंदर घुस के फॉरेस्ट प्रोड्यूस इकट्ठा कर रहे हैं, फायरवुड इकट्ठा कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें करते हैं। अवध के फार्मर्स टैक्स देने से मना कर देते हैं। कुमाऊं के जो पीसेंट्स हैं ये जो ऑफिसर्स का लोड उठाते थे, बोझा उठाते थे, वो मना कर देते हैं। साथ में आप देखें जो लोकल लीडरशिप होती है वो अपने अपने हिसाब से इंटरप्रेट कर रही थी। जो पीसेंट वर्कर्स हैं वो अपने हिसाब से नॉन कॉपरेशन को इंटरप्रेट करके अपने अपने तौर पर रिएक्शंस दे रहे थे।
नॉन कॉपरेशन के बारे में एक अमेरिकन बायोग्राफर लिखते हैं लुइस फिशर। ये कहते हैं कि नॉन कॉपरेशन भारत की और गांधी दोनों के जीवन में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चैप्टर के तौर पे देखा जाना चाहिए। जो नॉन कॉपरेशन है वो अपने आप में देखें तो पीसफुल भी था, तो it was negative enough to be peaceful and positive enough to be effective. तो एक तरफ पॉजिटिव पॉइंट ये था कि वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, और एक तरफ से आप देखेंगे तो अंग्रेज ये सोच रहे थे कि इसके बाद भी पीसफुल कैसे है। यहाँ पर बात करी जा रही थी रेनाउंसिएशन की कि जो काम है वो छोड़ दो, काम नहीं करना हमें, सेल्फ डिसिप्लिन मतलब वॉयलेंस भी नहीं करना है, और सेल्फ रूल के स्वराज करने से पहले आपको खुद के ऊपर राज करना चाहिए। ये भी गांधी की एक डेफिनेशन थी। स्वराज की डेफिनेशन ये थी कि पहले खुद के ऊपर तो राज करो, हिंसा ना करो, और भी जो उनके प्रिंसिपल्स हैं उनके ऊपर चलने की बात करते थे। non cooperation movement, जैसा मैंने आपको बताया कि अंग्रेजी हुकूमत ब्रिटिश राज को हिला के रख देती है, नींव हिला देती है, और 1857 के बाद ये एक ऐसी मूवमेंट थी जिसने ये करके दिखाया। 1922 फरवरी आता है और चौरा चौरी एक यूनाइटेड प्रोविंस, आज के समय का उत्तर प्रदेश के जगह पर एक कांड होता है। एक पुलिस चौकी में कुछ पुलिस वाले होते हैं और जो जनता होती है वो भड़की हुई होती है और वो पुलिस चौकी को आग लगा देती है। पुलिस चौकी को आग लगाती है और अंदर जो भी कांस्टेबल्स वगैरह थे वो जल जाते हैं और जल के मर जाते हैं। गांधी के पास जब एक खबर पहुंचती है तो गांधी जी इस मूवमेंट को वापस ले लेते हैं, non cooperation movement को ये वापस ले लेते हैं। ये कहते हैं मैं किसी भी तरीके का प्रोवोकेशन नहीं सहूंगा, और सही मायने में ये जो लोगों ने किया ये मर्डर था। अब हर एक्शन का रिएक्शन होता है और यहाँ पर रिएक्शन आपको देखने मिलेगा। non cooperation movement खत्म होने के बाद से ही जेलों को भरना शुरू हो जाता है। बड़े-बड़े दिग्गज नेताओं को, बहुत सारे भारतीयों को और गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया जाता है on the charges of sedition, section 124 A। जज जो हैं वो प्रिसाइड करते हैं केस पे। जज का नाम था सी एन ब्लूमफील्ड। ये जज स्पीच देते हैं, बड़ी गजब की स्पीच थी। ये कहते हैं कि जो फैक्ट्स हैं उनको हम इग्नोर नहीं कर सकते। साथ में ये कहते हैं कि जितने भी लोगों के ऊपर मैंने फैसले सुनाए हैं आप मुझे अलग कैटेगरी के लगते हैं। एक तरफ तारीफ भी बहुत करते हैं कि आपका बहुत सम्मान है लोगों में, आप बहुत बड़े पेट्रियट और लीडर हैं, आपका जो जीवन शैली है वो भी आप देखेंगे तो सोच बड़ी ऊंची, हाई आइडियल्स है, लेकिन लाइफ जो है वो बहुत saintly, high thinking, simple living. यहाँ पर गांधी जी को छः साल की सज़ा सुनाई जाती है और जो जस्टिस ब्रूमफील्ड हैं ये कहते हैं कि अगर आपकी जो सज़ा है इस पीरियड को अगर कम करना पॉसिबल होगा गवर्नमेंट के द्वारा तो इसमें सबसे ज़्यादा खुशी जो होगी वो मुझे होगी। तो आप देखो एक जज है जो दूसरी हुकूमत का है, जो कि बना ही सप्रेस करने के लिए उसके खिलाफ गलत हुआ है। सही मायने में देखें तो non cooperation movement में तो ब्रिटिश राज के खिलाफ ही मोबिलाइजेशन हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी वो इतनी तारीफ कर रहा है। मतलब आप देखिए एनिमी के दिमाग में भी, एनिमी के दिल में भी इतनी जगह बना लेना, ये तो एक सेंटली आदमी के लिए, एक महात्मा के लिए पॉसिबल है।
1922 गांधी जी जो हैं वो इंडियन नेशनलिज्म को ट्रांसफॉर्म कर देते हैं। बीएचयू स्पीच दी थी 1916 में, याद करिए मैंने आपको बताया था जब वो फैक्ट्स की बात कर रहे थे कि आम आदमी है ही नहीं यहाँ पर। मूवमेंट जो है वो प्रोफेशनल और इंटेलेक्चुअल्स लीड कर रहे थे। अब आप देखेंगे तो हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में पीसेंट वर्कर्स और आर्टिसंस भी जुड़ गए हैं गांधी के साथ। तारीख 1922, मात्र छह साल में गांधी ने इतनी तब्दीली ला दी थी जो नेशनल स्ट्रगल है उसके अंदर। बहुत सारे लोग ऐसे थे जो Mahatma Gandhi कहने लगे थे या फिर गांधी जी को महात्मा के तौर पे सम्मान देने लगे थे। आप देखिए उनके पहनावे का तरीका, सामान्य लोगों जैसे कपड़े पहनना, उनकी सामान्य भाषा में बोलना ताकि वो समझ पाए, सामान्य भाषा, सामान्य कपड़े, इससे लोग जो है वो उनसे एक कनेक्शन महसूस करते थे, एक जैसा समझ में आता था। जहां पर दूसरे जो नेशनलिस्ट लीडर्स हैं वो वेस्टर्न सूट पहनेंगे या फिर इंडियन बंद गला पहनते थे, वहां पर गांधी खाली एक धोती पहनते थे। धोती पहनेंगे और चरखा चलाएंगे, यही दो काम थे उनके। गांधी कहते थे स्पिनिंग, ये जो चरखा चलाना है, ये जो ट्रेडिशनल कास्ट बाउंड्रीज हैं कि हमारा कपड़ा जो बनाएगा वो जुलाहा होगा, वीवर होगा, हम कपड़ा नहीं बनाएंगे, हम कुछ और करेंगे, तो जो कास्ट सिस्टम में जो डिवीजन ऑफ लेबर जैसा सिस्टम बनाया था उसको कहीं ना कहीं अलग करता है, जो ट्रेडिशनल बाउंड्रीज हैं उनको ख़त्म करता है। साथ में जो मेंटल और मैनुअल लेबर के बीच में एक डिफरेंस समझा जाता है उसको भी कहीं ना कहीं चैलेंज करता है। शहीद अमीन गांधी की इमेज ट्रेस करने का प्रयास करते हैं, Mahatma Gandhi की इमेज ट्रेस करते हैं। ये बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जो रिपोर्ट तैयार हुई थी और लोकल प्रेस के जो रूमर्स थे उसके बारे में बात करते हैं। जहां पर भी गांधी जाते थे, 1921 की बात करी जा रही है फरवरी में, जहां पर भी ये जाते थे उनको बहुत सम्मान दिया जाता था और भीड़ की भीड़ उमड़ आती थी इनको देखने के लिए। और जिस तरीके से कहते थे कि आपको चरखा चलाना है तो बहुत से लोग इनकी बात को माना करते थे। इंडियन नेशनलिज्म का एक सिंबल बन जाता है चरखा। जब 1921 में साउथ इंडिया का टूर करते हैं तब ये अपने सर को मुंडवा देते हैं। Gandhi ji shaved his head, साथ में धोती तो पहन ही रहे हैं। इससे जो सबसे गरीब इंसान होगा उसके साथ भी ये जुड़ पा रहे थे, ये कनेक्ट को एस्टैब्लिश कर पा रहे थे। इनका जो पहनावा था या जो उनका ये नया अपीयरेंस था ये बहुत एसेटिक था, आम आदमी से बहुत जुड़ा हुआ था और एब्स्टिनेंस का जीवन जिएंगे, त्याग का जीवन जीते हैं। जहां पर ये जो कंज्यूमरेट कल्चर है कि जूता फला कंपनी का होना चाहिए, शर्ट फला कंपनी की होनी चाहिए, जो ये सारी चीज़ें इन सबसे बहुत दूर हो गए थे। जहां पर भी गांधी जाते थे तो उनकी दैवी शक्तियों के रूमर्स उड़ते थे, अफवाहें उड़ती थी। कहीं पर आप देखेंगे तो कहा जाता था कि ये सीधा किंग ने भेजा है, राजा ने भेजा है गांधी जी को, और कोई भी परेशानी होगी, कोई भी ग्रीवेंस होगा तो सबको ये सॉल्व कर सकते हैं। कहीं पर ऐसा कहा जाता था कि गांधी का जो पावर है वो इंग्लिश मोनार्क से भी ज़्यादा है, ऐसी ऐसी बातें कही जाती थी।
बहुत सारी जगहों पर और भी तरीके की खबरें देखने मिली। कहीं पर अगर कोई गांधी की जो बातें हैं अगर उनको नहीं मान रहा है, उनको चैलेंज कर रहा है, तो उनके घर टूटे मिलते हैं, उनके जो क्रॉप्स हैं वो फेल हो जाते हैं, उनकी जो फसल है वो बर्बाद हो जाती है। लोग उनको अलग-अलग नामों से बुलाते हैं, कोई गांधी बाबा कहता है, कोई गांधी महाराज कहता है, कोई महात्मा कहता है। सही मायने में जो आम फार्मर्स थे, जो पीसेंट्स थे, जो मजदूर थे, वो गांधी को अपना सेवियर मानने लगते हैं, जो कि उनकी डिग्निटी और ऑटोनॉमी को रिस्टोर कर सकते हैं। गांधी सही मायने में आम लोगों के साथ इतना जुड़ते थे कि एक अच्छा खासा कनेक्ट डेवलप कर लेते थे। साथ में इनका जो रख रखाव है, इनकी जो जीवन शैली है, ये भी बहुत एसेटिक थी। और इनके जो सिंबल्स हैं ये काफ़ी चालाकी से चुने जाते थे, जैसे कि धोती और चरखा, जो कि सामान्य तौर पर आपको उस समय के हर घर में मिल जाते हैं, लेकिन इनको इस तरीके से चुना गया ताकि आम आदमी भी इनसे जुड़ पाए। Mahatma Gandhi ये जो मशीन्स है जो लेबर को डिस्प्लेस कर रही है, इनके काफ़ी क्रिटिसाइज करते थे। वो चरखे को ह्यूमन सोसाइटी के एक इंपॉर्टेंट सिंबल के तौर पे देखा करते थे और कहते थे ये मशीन्स और टेक्नोलॉजी सही नहीं है, ये लेबर्स को अलग कर रही है। लेबर इंटेंसिव जॉब के ऊपर ज़्यादा ध्यान देते थे, मैकेनाइजेशन पे ये ज़्यादा ध्यान नहीं देते थे, ज़्यादा उसको अप्रिशिएट नहीं किया करते थे। ये कहते थे जो गरीब है अगर वो अपने कपड़े खुद बनाएगा, चरखा चलाएगा, तो एक तरफ तो वो पैसे भी कमा सकता है और साथ में अपने कपड़े खुद बनाएगा तो सेल्फ रिलायंट भी हो जाएगा। एक तरफ Mahatma Gandhi कास्ट से, जाति से मर्चेंट, व्यापारी, पेशे से वकील। उसके बाद उनकी जो लाइफस्टाइल है वो काफ़ी सिंपल, हाथ से काम करने की आदत, ये सारी चीज़ें जो हैं आप देखेंगे तो एक सामान्य जन से जुड़ने के लिए कितनी ज़रूरी है। इस वजह से आम आदमी को लगता था ये तो हमारे जैसे है। इसके साथ में आप देखिए पॉलिटिशियन जो है अलग-अलग दिखते थे, कोई बंद गला पहना है, कोई सूट पहना है अंग्रेजों वाला। गांधी जो है एक तो दिख भी उन जैसे रहे, साथ में जो बात कर रहे हैं, जो जीवन शैली वो भी उन जैसी है, तो जो सामान्य जन है वो ज़्यादा अच्छे से गांधी की बात समझा करते थे। इसकी वजह से जो मास अपील है वो डेवलप होती थी और वो भी जेन्युइन मास अपील डेवलप हो रही है। ऐसा नहीं है कि बाहर धोती पहना है, अंदर जाके फिर से सूट पहन लिया। उनने अपने जीवन को इस तरीके से ढाल लिया था कि जेन्युइन मास अपील डेवलप हो गई थी। और इस तरीके की मास अपील डेवलप हुई थी कि इंडियन पॉलिटिक्स में इस तरीके का मास मोबिलाइजेशन पहली बार देखने मिला था, जहां पर जो ये नेशनलिज्म का बेस है वो भी ब्रॉडन हो रहा है। एक तरफ आप देखेंगे पीसेंट फार्मर्स जुड़ रहे हैं, तो आगे आने वाले समय में मूवमेंट्स में आप देखेंगे विमेन लीडरशिप भी गजब की होती है। नई ब्रांचेज एस्टैब्लिश करी जाती हैं कांग्रेस की अलग-अलग हिस्सों में भारत के। प्रजामंडल बनाए जाएंगे प्रिंसली स्टेट्स में ताकि नेशनलिस्ट फीलिंग को वहां पर भी ट्रांसफर करा जा सके, ट्रांसमिट करा जा सके।
गांधी जी कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो कम्युनिकेशन में ये कहते हैं कि अंग्रेजी का उपयोग नहीं करना है, हम रीजनल लैंग्वेजेस का मदर टंग का यूज़ करेंगे, लिंग्विस्टिक रीजन जो है वहाँ पर वो अपनी भाषाएं यूज़ करेंगे, हमें बिल्कुल भी अंग्रेजी यूज़ नहीं करनी है, अंग्रेजों की भाषा नहीं यूज़ करनी है। गांधी नेशनलिज्म को देश के हर कोने में लेके जाते हैं और साथ में ऐसे ग्रुप्स को जोड़ते हैं जो अभी तक इस नेशनल मूवमेंट से अनछुए रह गए थे, तो ऐसे नेशनल ग्रुप्स को भी ये एसिमिलेट करते हैं इस मूवमेंट में। अब तक आप देखेंगे जो कांग्रेस है उसका सपोर्टर बेस बहुत बढ़ गया था, बिजनेसमैन और इंडस्ट्रियलिस्ट भी इनको सपोर्ट कर रहे हैं और गरीब, पुअर, पीसेंट फार्मर सब इनको सपोर्ट कर रहे हैं। इंडियन एंटरप्रेन्योर्स को ये समझ में आ गया था कि अगर अंग्रेज यहाँ से चले जाएंगे तो कंपटीशन खत्म हो जाएगा and it's good for business. कुछ खुल के इनका सपोर्ट करते थे जैसे जीडी बिरला, कुछ ऐसे थे जो गुप्त में इनका सपोर्ट किया करते थे। तो गांधी के जो एडमायरर हैं वो गरीबों में भी हैं, गरीब लोग भी एडमायर कर रहे हैं गांधी को, और जो रिच इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो भी एडमायर करते हैं गांधी को। इवन दो पुअर पीसेंट्स या फिर जो वर्कर्स हैं और इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, दोनों के जो इंटरेस्ट हैं वो कॉमन नहीं रहने वाले हैं। हालांकि Mahatma Gandhi का जो रोल है नेशनल फ्रीडम में या फिर नेशनल स्ट्रगल में वो इंपॉर्टेंट था, लेकिन वो ये काम अकेले नहीं कर पाते। उनके साथ में ऐसे दिग्गज गजब के नेता जुड़ गए थे जिसकी वजह से इनके जो इम्पैक्ट थे, इनके जो इफेक्ट थे, वो एक्सपोनेंशियल आउटकम्स दिखा रहे थे। और ये क्यों हो रहा था? क्योंकि 1917 से 1922 के बीच में ये दिग्गज नेताओं के साथ जुड़ते हैं जो कि यंग माइंड्स थे, एनर्जेटिक माइंड्स थे, जैसे महादेव देसाई, वल्लभ भाई पटेल, जेपी कृपलानी, सुभाष चंद्र बोस, अबुल कलाम आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू, इस तरीके के बड़े-बड़े नेताओं से ये जुड़ते हैं। इनके क्लोज एसोसिएशन से आप देखेंगे अलग-अलग रीजन्स, अलग-अलग रिलीजन, अलग-अलग ट्रेडिशंस के लोग भी इनसे जुड़ते हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो कांग्रेस को ज्वाइन करते हैं। Mahatma Gandhi 1924 में जब प्रिजन से बाहर निकलते हैं, मैंने आपको बताया सेडिशन के चार्जेस पे इनको बंद कर लिया था 1922 में। जब ये 1924 में बाहर निकलते हैं तब ये चूज करते हैं कि अब मैं सिर्फ चरखा चलाऊंगा, खादी बनाऊंगा और अनटचेबिलिटी खत्म करने का काम करूंगा। मतलब सीधा-सीधा ये पॉलिटिशियन से शिफ्ट होके सोशल रिफॉर्मर का रोल प्ले करने लगते हैं। पॉलिटिशियन तो है अंदर से, लेकिन अब ये कहते हैं अब सोशल रिफॉर्म की जरूरत है। इन्होंने ये कहा कि अगर हमें फ्रीडम चाहिए तो क्या हम उसके काबिल हैं? हमारे समाज में इतने बड़े-बड़े सोशल इवल हैं जैसे चाइल्ड मैरिज है, अनटचेबिलिटी है, तो पहले इनको ख़त्म करने की ज़रूरत है। साथ में ये कहते हैं कि हमें जेन्युइन टॉलरेंस की ज़रूरत है, हम हमारा धर्म बड़ा है तुम्हारा छोटा है, इस तरीके की बातें नहीं करनी है, हिंदू मुस्लिम हार्मनी एस्टैब्लिश करके रखनी है। इसके अलावा इकोनॉमिक फ्रंट पे भी बात करते हैं, कहते हैं आत्मनिर्भर बनने की ज़रूरत है, और इसी वजह से कहते थे कि सबको खादी पहनना चाहिए, ये जो मिल के कपड़े हैं ये पहनना बंद करना चाहिए, जो अंग्रेज़ ओवरसीज इंपोर्ट करके लेके आते हैं वहाँ से बना के, उनको पहनना बंद करना चाहिए।
बहुत सारे साल आप देखेंगे non cooperation movement के बाद भी बहुत सारे साल गांधी सिर्फ सोशल रिफॉर्म पे ही फोकस करते हैं, सोशल वर्क पे ही फोकस करेंगे। 1928 आता है और ये पॉलिटिक्स में फिर से एंट्री मारने की बारे में सोचने लगते हैं। और उसी समय पे 1927 के आसपास एक किस्सा हो जाता है, साइमन कमीशन बनता है जिसमें पूरे अंग्रेज थे और ये कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस लेने लाने जा रहा था भारतीयों के लिए। गांधी मूवमेंट को सपोर्ट तो नहीं कर रहे थे डायरेक्टली, लेकिन गांधी ने अपना आशीर्वाद दिया था इस मूवमेंट के लिए भी, और एक पीसेंट मूवमेंट हो रही थी Satyagraha बारदोली में, उन दोनों के लिए। दिसंबर 1929 में कांग्रेस का एनुअल सेशन होता है लाहौर में। आपको मालूम है 1929 का सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू को प्रेसिडेंट चुना जाता है। इसका मतलब यह है कि अब जो लीडरशिप है, उसका जो बेटन है, उसका जो कार्यभार है, वो यंगर जनरेशन को सौंपा जा रहा है। यहाँ पर एक कमिटमेंट ली जाती है पूर्ण स्वराज की, कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। धीरे धीरे आप देखेंगे जो पॉलिटिक्स है उसमें चेंज आ रहा है। इंडिपेंडेंस डे ऑब्जर्व करा जाता है 26 जनवरी 1930 से कि आपसे ये हमारा इंडिपेंडेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करा जाएगा। और नेशनल फ्लैग को होइस्ट करा जाता है। अलग अलग आप देखेंगे वेन्यूज पे पेट्रियोटिक सॉन्ग्स गाए जा रहे हैं। गांधी जी ने खुद इंस्ट्रक्शंस दिए थे कि इस दिन किस तरीके से पूरी कार्रवाई चलने वाली है, स्टेप बाय स्टेप क्या होने वाला है। ये कहते हैं कि जो भी काम होने वाले हैं, आप अगर कोई भी चीज़ अनाउंस कर रहे हैं तो उसके लिए बाकायदा ढोल पिटवाएंगे, ड्रम बीटिंग होगी, उसके बाद आप कोई भी चीज़ ये जो ट्रेडिशनल वे है उस तरीके से करेंगे। फ्लैग की होस्टिंग होगी, इस चीज़ के बारे में भी गांधी जी बताते हैं। और फिर बाकी के पूरे दिन हम अनटचेबल्स के बीच में सर्विस करेंगे, उनकी मदद करेंगे, हिंदू और मुस्लिम्स के यूनियन के लिए काम करेंगे। ये सारी चीज़ें करनी है, मतलब सोशल रिफॉर्म में अपना पूरा दिन देना है। साथ में ये कहते हैं कि सबको वचन लेना है। वचन ये लेना है कि हमें अपने राइट्स लेने हैं। हो सकता है कि जो गवर्नमेंट है हमें अपने राइट्स मांगने से या हमें राइट्स देने से मना कर दे, लेकिन उसके बावजूद भी हमें लड़ते रहना है, इस गवर्नमेंट को अबॉलिश करके ही हमें दम लेना है। जैसा मैं आपको बता रहा था कि गांधी जी पॉलिटिक्स में री एंटर करने के बारे में सोच रहे थे, आप देखेंगे इंडिपेंडेंस डे ऑब्जर्व होता है जब 26 जनवरी 1930 को जब ये होता है, उसके बाद में Mahatma Gandhi अनाउंस करते हैं कि वो एक मार्च करने वाले हैं। मार्च करने वाले हैं सॉल्ट लॉ जो है उसको ब्रेक करने के लिए, जो ब्रिटिश ने लॉज बनाए थे उसको ब्रेक करने के लिए ये करेंगे। और ये क्या था, ये जो स्टेट की मोनोपोली है नमक बनाने के ऊपर और नमक बेचने के ऊपर, इसको तोड़ने वाले हैं। अब ये सॉल्ट मोनोपोली को लेते हैं, क्यों लेते हैं? क्योंकि नमक एक ऐसी चीज़ है जो किसी भी खाने के लिए इंडिस्पेंसेबल है, पूरे भारत में इसको यूज़ किया जाता था।
डोमेस्टिक यूज़ के लिए भी नमक की ज़रूरत पड़ती है और उसके बावजूद भी वो डोमेस्टिक यूज़ के लिए नमक बनाने की परमिशन नहीं थी। वहाँ पर भी हाई प्राइसेस पे, ऊंचे दामों पे नमक खरीदना पड़ता था। इस तरीके की स्थिति है क्योंकि स्टेट की मोनोपोली थी नमक के ऊपर, जिसकी वजह से आम जनता में ये बहुत ज़्यादा अनपॉपुलर था, लोग इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। और gandhi ने इसी चीज़ को टारगेट बना लिया अपना, और gandhi जी मोबिलाइज करते हैं लोगों के डिसकंटेंट को ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट नमक को लेके। शुरुआत में तो अंग्रेजों को कुछ समझ में नहीं आया कि gandhi कर क्या रहे हैं, नमक तो छोटी मोटी चीज़ है, इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। gandhi पहले एडवांस नोटिस देते हैं। सबसे गजब की बात तो ये है कि ये हमला करते हैं लेकिन बोल के, ये सॉल्ट मार्च की नोटिस देते हैं। जो वाइसरॉय थे उस टाइम पे लॉर्ड इरविन, उनसे कहते हैं कि भाई साहब देखो मैं यहाँ पर मार्च करने वाला हूँ। ये समझ ही नहीं पाते कि हाँ तुम मार्च कर रहे हो, ठीक है कर लो। gandhi जी अपनी मार्च शुरू करते हैं 12 मार्च 1930 से। ये चलना चालू करते हैं साबरमती आश्रम से ओशन की तरफ, और ये देखिए सीधे हाथ पे दांडी मार्च 1930। ये पहुंचते हैं अपने डेस्टिनेशन पे 3 हफ्ते बाद, 21 दिन बाद ये पहुंचते हैं और एक मुट्ठी भर नमक बनाते हैं। और उसके बाद सीधा सीधा अगर देखें तो जैसे ही इन्होंने ये जो नियम है उसको तोड़ा, इसका सीधा मतलब क्या है, अब वो क्रिमिनल हो गए हैं लॉ की नज़र में, कानून की नज़र में अब उन्होंने एक क्राइम कर दिया है, एक जुर्म कर दिया है। इसी तर्ज पे बहुत सारी जगहों पर देश में सॉल्ट मार्चेस हुए और इसी तरीके से नमक बनाया गया अलग-अलग कोस्टल लाइंस पे। जैसा नॉन कॉपरेशन था कि लोगों ने अपने हिसाब से उसको इंटरप्रेट किया और अपने हिसाब से उसको डिफाई करने का या फिर इंटरप्रेट करके उसके हिसाब से अपने एक्शन शो किए। उसी तरीके से यहाँ पर भी पीसेंट जो है अलग-अलग हिस्सों में आप देखेंगे तो फॉरेस्ट लॉज को वो अबाइड नहीं कर रहे हैं, उसको ब्रीच कर रहे हैं। वो जाएंगे कैटल्स को छोड़ देंगे जंगल में या फिर वो फायरवुड कलेक्ट करने चले जाएंगे। फैक्ट्री वर्कर्स जो है वो स्ट्राइक पे आ जाते थे, जो लॉयर्स हैं वो बायकॉट कर देंगे ब्रिटिश कोर्ट को, स्टूडेंट जो है वो गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में जाने से मना कर देंगे। gandhi जी यहाँ पर इंडियंस को एनकरेज करते हैं सारी क्लासेस के कि आप हमारे साथ जुड़े और कॉलोनियल रूल के प्रति जो डिसकंटेंट है उसको दिखाएं। अंग्रेजों के पास एक ही रास्ता है, सबको उठाओ और जेल में भरो। अब जब सॉल्ट Satyagraha होता है तो 60,000 के आसपास भारतीयों को जेल में डाल दिया जाता है, जिसमें gandhi जी भी थे। gandhi जी जब मार्च कर रहे थे सीशोर की तरफ, तब कुछ सीक्रेट रिपोर्ट्स, कुछ एस्पियोनाज जो स्पाइस वगैरह हैं वो gandhi जी के पीछे घूमते रहते थे अंग्रेजी हुकूमत के। उन्होंने अपनी कुछ ऑफिशियल रिपोर्ट्स बनाई थी, वो उनको मॉनिटर करते थे, उनकी मूवमेंट्स को मॉनिटर करते थे। वो जो स्पीच दे रहे हैं उन सबको भी रिप्रोड्यूस करते थे कि क्या बोला उन्होंने, इसका क्या मतलब था, इससे क्या असर पड़ेगा, तमाम चीज़ें। तभी तो उन पर सेडिशन का चार्ज लग पाएगा कि तुमने उस समय वो चीज़ बोली थी और वो सेडिशन में आती है। गांव बीच में जो पड़ रहे हैं जो रास्ते में, उनमें लोकल लोग जो हैं वो सुनने आएंगे और लोकल ऑफिसर जो हैं वो भी gandhi जी की बात वगैरह सुनते थे। कुछ लोकल ऑफिसर जो हैं वो गवर्नमेंट एम्प्लॉयमेंट छोड़ देंगे और साथ में ही हो चलेंगे gandhi के, gandhi के पीछे चले जाएंगे। तो इस तरीके से फ्रीडम स्ट्रगल जो है वो बढ़ता जा रहा था।
वसना करके एक गांव है, वहां पर गांधी जी जो है वो अपर कास्ट से कहते हैं कि अगर आपको स्वराज में जुड़ना है तो आपको अनटचेबल्स की सेवा करनी चाहिए, आपको उनको सर्व करना चाहिए। आपको स्वराज सिर्फ सॉल्ट टैक्स या दूसरे टैक्स हटाने से नहीं मिलेगा। अगर आपको स्वराज चाहिए तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो सोशल इश्यूज हैं, जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं सोसाइटी की, उनको ख़त्म किया जाए, जैसे अनटचेबिलिटी। स्वराज के लिए ज़रूरी है कि हिंदू, मुस्लिम, पारसी और सिख जो हैं वो एक हो जाए और एक होके ये स्वराज के रास्ते पे आगे बढ़े। पुलिस के जो मुखबिर थे, पुलिस के जो स्पाइस थे, ये भी रिपोर्ट बनाते हैं गांधी की मूवमेंट की। ये कहते हैं कि जो विलेजर्स हैं, सारे जातों के, हर कास्ट के विलेजर्स, विमेन सब आ जाते हैं, सब इकट्ठे होते हैं गांधी जी की बात सुनने के लिए, गांधी जी जहां पर भी मीटिंग्स रखते थे वहां अटेंड करने के लिए। हज़ारों की तादाद में जो वॉलंटियर्स हैं वो नेशनल कॉज के लिए जुड़ते हैं, नेशनलिस्ट कॉज के लिए जुड़ जाते हैं। बहुत सारे ऑफिसर जो हैं वो रिजाइन भी कर देते हैं अपनी पोस्ट से और कॉलोनियल गवर्नमेंट को छोड़ के वो गांधी जी के साथ जुड़ते हैं। एक डिस्ट्रिक्ट सुपरिटेंडेंट ये लिखता है कि मिस्टर गांधी जो है वो काफ़ी काम और कलेक्टिव नज़र आ रहे हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे इनकी शक्ति भी बढ़ती जा रही है। एक तरफ आप देखेंगे तो टाइम्स करके एक न्यूज़पेपर मैगजीन आती है, वो गांधी का शुरुआती दौर में मजाक उड़ाती है, कहती कि इतना पतला सुतला आदमी जो धोती पहन के घूमता है, अपनी फटी धोती पहन के घूमता है, वो क्या कर लेगा। लेकिन वो देखते हैं कि रिपोर्ट्स जैसे जैसे आगे बढ़ती, जैसे गांधी अपनी मार्च को आगे बढ़ाते हैं, जहां पर टाइम्स को लग रहा था कि गांधी अपनी मार्च पूरी नहीं कर पाएंगे, जब वो अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच जाते हैं तो यही टाइम्स काफ़ी तारीफ करता है गांधी की। फिर उनको ऐसे शब्द यूज़ करे जाते हैं जैसे सेंट, स्टेट्समैन, इस तरीके के शब्द यूज़ करे जाते हैं। कहते हैं कि क्रिश्चियन एक्ट, जो क्रिश्चियन एक्ट है उसको वेपन के तौर पे यूज़ किया इन्होंने क्रिश्चियन बिलीफ्स के अगेंस्ट। तो इस तरीके की बात भी टाइम्स लिखता है। तो एक तरफ मजाक उड़ाता है और दूसरी तरफ जैसे ही गांधी अपना गोल प्राप्त कर लेते हैं उसके बाद उनका जो टोन है वही बदल जाती है। एक यूपीएससी स्प्रिंट की कहानी भी बिल्कुल ऐसे ही होती है। जब तक आप अपना टारगेट नहीं पा पाते हैं तब तक आपके रिश्तेदार और तमाम लोग कहेंगे अरे तुमसे ना हो पाएगा, और जिस दिन आप कर लेंगे तो वो कहेंगे अरे तुम तो इसी के लिए बने थे, मुझे पता था, मैं ना कहता था। तो ये फर्क जो है ये गांधी को भी फेस करना पड़ा, तो फिर हम क्या चीज़ है। अब Mahatma Gandhi को रिलीज कर दिया गया है। यहाँ पर देखें गांधी जी बैठे और ये मीटिंग हो रही है, आगे की क्या कार्यवाही होगी उसके ऊपर। तो 1931 कांग्रेस जो लीडर्स हैं इलाहाबाद में मिलते हैं, फ्यूचर के क्या प्लान्स होंगे उनका कोर्स ऑफ एक्शन डिसाइड करने के लिए। तमाम नेता हैं, जवाहरलाल नेहरू हैं, सुभाष चंद्र बोस हैं, महादेव देसाई, सरदार वल्लभ भाई पटेल, बहुत सारे लोग बैठे हैं। तो इस पार्ट में यहाँ तक, अगले पार्ट में हम डायलॉग से शुरू करेंगे और एंड करेंगे हम गांधी की पर्सनालिटीज़ को अलग-अलग सोर्सेज से जानने के बारे में। तो यहाँ पे इस पार्ट पे हम डिस्कशन को समाप्त करते हैं। पार्ट 2 में मिलता हूँ आपसे मैं बहुत ही जल्द।